Hey guys, welcome back to the channel. Channel पर आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। तो दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं ओडिशा पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से कुछ वैकेंसी निकली हैं, उसी के बारे में हम यहाँ पर देखेंगे। ये पोस्ट है पोस्ट ग्रेजुएट टीचर की, जिसमें कि stand alone government high senior secondary school जो है उनके लिए सत्रह के लिए है और जो TOTAL POST है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं तीन सौ पैंतीस पोस्ट है। तो पूरी डिटेल देखेंगे इस नोटिस में क्या-क्या चीजें हैं। इससे पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए, ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड की जाती है उसकी नोटिफिकेशन आप सभी लोगों को मिल सके। तो ऑफिशियल वेबसाइट पर आप पूरी डिटेल भी देख पाएंगे, O P S C dot G O V dot in, यहाँ पर आपको पूरी डिटेल मिल जाएगी। ऑनलाइन एप्लीकेशन के थ्रू ही आपको अप्लाई करना है, कोई और मोड नहीं है। और जो लिंक है रजिस्ट्रेशन का और पेमेंट ऑफ एग्जामिनेशन का वो आपका अठारह दिसंबर से दो जनवरी तक था, लेकिन अभी नोट यहाँ पर दिया हुआ है, तो last date of submission of जो रजिस्टर्ड ऑनलाइन एप्लीकेशन है वो आपकी नौ जनवरी है। रिक्रूटमेंट है यहाँ पर तीन सौ पैंतीस पोस्ट है pgt की और फॉर सत्रह stand alone government higher secondary school के लिए, department of school and mass education. Pay scale आपका होगा लेवल टेन और सेल वन के लिए पे मैट्रिक्स आपका होगा। तो ये जो डीए है और अदर अलाउंसेज हैं वो आपको एज पर जो गवर्नमेंट ऑफ ओडिशा प्रेस्क्राइब्ड है वो आपको मिलेगा। इसके साथ ही इंपॉर्टेंट ये है कि ये जो पोस्ट है वो आपकी टेम्पररी है बट परमानेंट की जा सकती हैं, आप की डिपेंडिंग ऑन परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग परमानेंट हो सकती हैं। ठीक है, वैकेंसी पोजीशन की बात करें तो सबसे पहले एंथ्रोपोलॉजी में है, नंबर ऑफ पोजीशन यहाँ पर तीन है, बॉटनी में तेईस है, कॉमर्स में छब्बीस है, केमिस्ट्री के लिए छब्बीस पोस्ट, एजुकेशन के लिए आठ पोस्ट, इंग्लिश के लिए तैंतालीस पोस्ट, इकोनॉमिक्स के लिए तेईस पोस्ट, ज्योग्राफी के लिए पांच पोस्ट, जियोलॉजी के लिए दो पोस्ट हैं, हिस्ट्री के लिए सोलह पोस्ट है, हिंदी के लिए सात पोस्ट है, इंडियन म्यूजिक के लिए एक पोस्ट है, लॉजिक और फिलोसफी के लिए ग्यारह पोस्ट है, मैथमेटिक्स के लिए सोलह पोस्ट है, उड़िया के लिए इकतीस पोस्ट है, फिजिक्स के लिए आपकी छब्बीस पोस्ट दी गई है, पॉलिटिकल साइंस के लिए बीस है, साइकोलॉजी के लिए नौ पोस्ट है, संस्कृत के लिए छह पोस्ट है, सोशियोलॉजी के लिए दो पोस्ट है, स्टैटिस्टिक्स के लिए छह पोस्ट है, जूलॉजी बीस, होम साइंस चार और तेलुगु के लिए एक। टोटल आपकी तीन सौ पैंतीस पोस्ट यहाँ पर दी हुई है। तो जिन कैंडिडेट ने जो पहला एडवर्टाइजमेंट नंबर सोलह आया था, अगर उसमें आपने अप्लाई किया था तो उनको दोबारा से अप्लाई करने की जरूरत नहीं है। वो सोलह था, ये सत्रहवां जो है अलग से दिया हुआ है, इसमें डेट जो है लास्ट डेट वो बढ़ा के दी हुई है। तो जो तीन सौ पैंतीस पोस्ट है उसमें से तेरह तो रिजर्व है पर्सन विद डिसेबिलिटी के लिए, जिनकी परमानेंट डिसेबिलिटी फोर्टी परसेंट या उससे ज्यादा है। टेन पोस्ट रिजर्व है एक्स सर्विसमैन के लिए और तीन है स्पोर्ट्स पर्सन के लिए। तो जिन जो कैंडिडेट फिजिकल हैंडीकैप है या एक्स सर्विसमैन हो, स्पोर्ट्स हैं, तो वो उनके अकॉर्डिंग जो है एडजस्ट किए जाएंगे जो भी Eligibility है।
ठीक है। और इसके अलावा जैसे कि नॉन अवेलेबिलिटी हुई, अगर मान लीजिए वुमेन कैंडिडेट के लिए जो रिजर्व है, अगर उतनी वुमेन कैंडिडेट नहीं क्वालिफाई करती है या नहीं एलिजिबल नहीं होती है, तो जो अनफिल्ड वैकेंसी है वो वहाँ पे मेल जो कैंडिडेट होंगे सेम कैटेगरी के उनसे फिल कर दी जाएँगी, ठीक है। और रिजर्वेशन जो एससी और एसटी का है वो नहीं कंसिडर किया जाएगा, एक्सचेंज नहीं होगा एससी और एसटी का, वो अलग अलग ही रहेगा। नंबर ऑफ वैकेंसी है वो रिक्रूटमेंट जो है सब्जेक्ट टू चेंज है बाय गवर्नमेंट, किसी भी टाइम पर जो पोजीशंस है वो घटाई और बढ़ाई जा सकती हैं। अब देख लेते हैं एज की क्वालिफिकेशन क्या है। तो एज आपकी यहाँ पर मिनिमम जो है 21 साल होनी चाहिए और मैक्सिमम आपकी 32 इयर्स होनी चाहिए। एज ऑन आपको ये डेट देखनी है फर्स्ट जनवरी 2021 से देखनी है, यानी कि आप 2 जनवरी उन्नीस सौ नवासी से पहले और 1 जनवरी 2000 के बाद आप पैदा ना हुए हो तो उसके अकॉर्डिंग आपके यहाँ पर डेट देखी जा रही है। मैक्सिमम एज लिमिट 45 होगी उनके लिए जो इन सर्विस है, जो पहले ही tgt में है गवर्नमेंट हाई स्कूल में, जो इन में अगर आप tgt में पढ़ा रहे हो ऑलरेडी तो pgt के लिए आप लोगों के लिए 45 मैक्सिमम एज जो है आपकी होगी। पाँच साल का रिलैक्सेशन आपको मिलेगा अगर आप एससी कैस्ट से हैं, एसटी से हैं या फिर एससी बीसी से हैं या एक्स सर्विसमैन है तो उनके लिए और वुमेन के लिए दस साल का रिलैक्सेशन मिलेगा पर्सन विद डिसेबिलिटी के लिए, ठीक है। और अगर आप पर्सन विद डिसेबिलिटी के साथ साथ S C, S T, S C, B C हैं तो आपको पंद्रह इयर्स का जो है टोटल मिलेगा रिलैक्सेशन। अब बात करते हैं एजुकेशन की, तो एजुकेशन में आपको मास्टर डिग्री होनी चाहिए आपकी सब्जेक्ट कंसर्न में किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से। आपने दो साल का पोस्ट ग्रेजुएट मास्टर कोर्स किया हो, इंटीग्रेटेड हो आपका सिक्स ईयर का पोस्ट मास्टर ग्रेजुएट कोर्स किसी भी रीजनल कॉलेज ऑफ एजुकेशन से, एनसीईआरटी से, तो वो आपने कंप्लीट किया हो, और या आपने बीएड किया हो या इक्विवेलेंट डिग्री हो आपकी एनसीटीई से बीएड की, आपने डिग्री और डिप्लोमा किया हो कंप्यूटर एप्लीकेशन में जो कि डिजायरेबल क्वालिफिकेशन है, अगर आपके पास है तो बेस्ट है, नहीं है तो भी चलेगा। बीएड जो है, बीएड क्वालिफिकेशन होगी for subject other than botany, chemistry, English, economics, geography, history, Hindi, math, Odia, physics, political science, Sanskrit, zoology, ये मैंडेटरी नहीं होंगी criteria for the PGT. Examination fees की बात करें तो यहाँ पर total non refundable non adjustment fees होगी आपकी चार सौ रुपये। और अगर आप एससी हैं, एसटी हैं या पर्सन विद डिसेबिलिटी हैं, एससी एसटी आप उड़ीसा के हैं तो आपकी कोई फीस नहीं लगेगी। फीस पेमेंट आप ऑनलाइन कर सकते हैं, debit card, credit card, net banking या किसी भी और माध्यम से, तो ऑनलाइन आप यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है। और मेथड ऑफ सिलेक्शन आप देख लेते हैं। मेथड ऑफ सिलेक्शन की बात करें तो सौ नंबर का आपका जो है टोटल पेपर होगा और आपका एक तो ऑनलाइन टेस्ट होगा प्लस आपका पर्सनैलिटी टेस्ट या इंटरव्यू होगा। कैरियर असेसमेंट आपकी जो सत्तर नंबर का आपका होगा ऑनलाइन टेस्ट के मार्क्स, और जो इंटरव्यू है उसके आपके तीस मार्क्स का जो होगा आउट ऑफ सेवेंटी।
ठीक है, तो 70 मार्क्स का जो आपका कैरियर असेसमेंट है वो यहाँ पर बता देते हैं। मैट्रिकुलेशन के आपके 10% कैरियर असेसमेंट, हायर सेकेंडरी के आपका 10% देखा जाएगा, बैचलर डिग्री का आपका 20% लिया जाएगा, पोस्ट ग्रेजुएशन का आपका थर्टी परसेंट का लिया जाएगा और बीएड का आपका थर्टी परसेंट का लिया जाएगा। टोटल आपकी 70 मार्क्स का है। इन केस अगर आप नॉन बीएड पोस्ट हैं such as PGT commerce, anthropology, sociology, तो वेटेज जो है पोस्ट ग्रेजुएट का वो आपका 60% का लिया जाएगा। इंटरव्यू आपका होगा 30% का। फाइनल जो सिलेक्शन होगा वो आपका इंटरव्यू और कैरियर असेसमेंट के बेसिस पे होगा। कैंडिडेट जो सेलेक्ट किए जाएंगे वो जितनी भी पोस्ट है उसके 3 गुना सेलेक्ट किए जाएंगे और फिर उनको पर्सनैलिटी टेस्ट के बेस पे जो है सेलेक्ट किया जाएगा। अदर Eligibility Criteria क्या है, आप इंडियन होने चाहिए, आपको उड़िया लिखनी आनी चाहिए, बोलनी आनी चाहिए और आपको पढ़नी आनी चाहिए। आपने उड़िया लैंग्वेज को पढ़ा हो 10वीं में, 12वीं में आपका ये मेन सब्जेक्ट होना चाहिए। कैरेक्टर आपका गुड होना चाहिए, आपका कम से कम एक स्पाउस होना चाहिए जो लिविंग है ओडिशा में, इन केस ऑफ अगर आप वुमन कैंडिडेट है तो, और मतलब मैरिड वुमन कैंडिडेट है तो उसके लिए यहाँ पर है। और भी बाकी कुछ डिटेल्स है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ पर दिए हुए हैं। ऑनलाइन एप्लीकेशन जो सबमिटेड अगर इनकम्प्लीट है तो वो आपकी रिजेक्शन कर दी जाएगी, ठीक है। और अगर आप एस सी एस टी के लिए कर रहे हैं तो बाय बर्थ आपका होना चाहिए उड़ीसा का, ठीक है। और कैरेक्टरिस्टिक्स और डॉक्यूमेंट्स टू बी अटैच यहाँ पर आप देख सकते हैं। मैट्रिकुलेशन आपका 10th, 12th, post graduation, BTech आपका और डिग्री डिप्लोमा कंप्यूटर में अगर आपने किया तो वो सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पर अटैच करने हैं। जब अप्लाई करेंगे ऑनलाइन तो आपको सारे के सारे अपने डॉक्यूमेंट्स अपने पास रखने हैं, तो सारी डिटेल्स आप वहाँ पर फिल कर पाएँ। तो यहाँ पर आप सारे देख सकते हैं, आईडी प्रूफ, एड्रेस प्रूफ आपके पास होना चाहिए। और रिजेक्शन के लिए ग्राउंड्स दिए गए हुए हैं यहाँ पर, तो वो भी आप देख सकते हैं। आपके पास कोई सर्टिफिकेट नहीं प्रोड्यूस कर पाए या आपने फॉर्म इनकम्प्लीट भरा, आपने फीस पे नहीं की तो रिजेक्शन हो जाएगा। ऑनलाइन अप्लाई करना है आपको O P S C dot G O V dot in इस वेबसाइट पर आप जाएंगे और यहाँ से आप ऑनलाइन अप्लाई इसके लिए कर सकते हैं। तो अपना सेल्फ अटेस्टेड कॉपी जो है डॉक्यूमेंट्स की वो आपको अपलोड करनी है और आपको डिटेल एडवर्टाइजमेंट देख लेनी है पहले ही ओपीएससी पोर्टल पे। फैसिलिटेशन काउंटर ओपन रहेगा आपका दस साढ़े दस से डेढ़ बजे तक और 2 बजे से 5 बजे तक। मोबाइल नंबर यहाँ पर दिया हुआ है और वेबसाइट पर भी आपको पूरी की पूरी डिटेल यहाँ पर मिल जाएंगी। इसके अलावा क्लोजिंग डेट मैंने आपको बताई दी है, आप 9 जनवरी तक फॉर्म जो है वो फिल कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर और कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दे दी है। इसी तरीके से ये तो थी दोस्तों pgt की। tgt के लिए भी अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो tgt के लिए भी वैकेंसी आई है जो कि 11,000 के करीब वैकेंसी है, तो उनके लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं। वो भी मैंने जो है वीडियो बना दी है चैनल पर, आप जाकर देख पाएंगे। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे। Thank you so much, bye bye, take care.